तो हम पढ़ रहे हैं श्रीमद् भागवतम स्कंद पांच अध्याय पच्चीस श्लोक संख्या छह, अध्याय शीर्षक भगवान अनंत की महिमा। तो ये श्लोक के रूप में नहीं है, इसलिए सिर्फ मैं पढ़ लेता हूं और फिर अनुवाद और तात्पर्य पढ़ेंगे। स एव भगवान अनंत अनंत गुण अरुण आदिदेव उपसंहृत अमर्ष रोष वेग लोकानां स्वस्थये आस्ते। अनुवाद और तात्पर्य श्रील prabhupada जी द्वारा। भगवान संकर्षण अनंत दिव्य गुणों के सागर हैं, जिससे वे Anantadeva कहलाते हैं। वे पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान से अभिन्न हैं। इस जगत के समस्त जीवों के कल्याण हेतु वे अपने क्रोध तथा अपनी असहनशीलता को रोकते हुए अपने धाम में निवास करते हैं। तात्पर्य, Anantadeva का मूल उद्देश्य इस भौतिक सृष्टि को विलय करना है, किंतु वे अपने रोष तथा अमर्ष को रोकते रहते हैं, को रोके रहते हैं। इस जगत की सृष्टि बद्ध जीवात्माओं को भगवान के धाम जाने के लिए एक और अवसर प्रदान करने के लिए की जाती है, किंतु अधिकांश जीव इस अवसर का लाभ नहीं उठाते। सृष्टि के बाद वे भौतिक जगत पर फिर से अपना प्रभुत्व जताते हैं। इन क्रियाओं से Anantadeva क्रुद्ध हो उठते हैं और संपूर्ण भौतिक जगत को विनष्ट कर देना चाहते हैं, किंतु श्री भगवान होने के कारण वे हम पर दयालु हैं और अपने रोष तथा अमर्ष को रोक लेते हैं। कभी-कभी ही वे अपना रोष प्रकट करते हैं और भौतिक जगत का विनाश कर देते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं ये पच्चीसवां अध्याय, और इसके पहले आपने चौबीसवें अध्याय में देखा जो पृथ्वी के नीचे स्वर्गलोक, क्या बोलते हैं, सबटेरियन हेवनली, सबटेरियन हेवनली प्लैनेट्स, हिंदी में क्या बोलते हैं? ठीक है, समझ गए आप लोग। तो अभी और नीचे जाते हैं और शुकदेव गोस्वामी बताते हैं करीब दो लाख चालीस हजार मील नीचे जाते हैं जब पाताल से, तो वहां पे भगवान के एक अवतार अनंत शेष रहते हैं और सारी, सारे ब्रह्मांड को वे अपने मस्तक पे वे धारण किए होते हैं। कैसे? जैसे एक सरसों का दाना, छोटा सा। और फिर उनके वर्णन करते हैं, उनके दिव्य शरीर का वर्णन करते हैं, और आज वर्णन कर रहे हैं उनके स्वभाव का, थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी स्वभाव है। तो एक तरह से तो वे क्रोधित हो जाते हैं, रुष्ट हो जाते हैं और सारा ब्रह्मांड को विनाश कर देते हैं रुद्र के द्वारा। और दूसरी तरफ से अभी क्या बताते हैं, क्योंकि वे भगवान हैं इसीलिए वो दयालु भी हैं, तो अपने क्रोध को वे रोक लेते हैं। जो भी मैनेजमेंट में होता है वो ये समझ सकते हैं। ये ऐसा कॉन्ट्राडिक्टरी स्वभाव उन्हीं का मिलता है, वहां पे मिलता है। तो और जो नहीं होते हैं वे कभी समझ नहीं पाते कि ऐसा क्यों कर रहे हो प्रभु आप, तो बता भी नहीं सकते। तो यहाँ पे वो दिया हुआ है कारण उसका, है ना। एक होता है स्वभाव, एक होता है प्रभाव। जब जयंत इंद्र का बेटा माता सीता को परेशान कर रहा था और भगवान राम ने घास का तिनका उठा के ब्रह्मास्त्र का मंत्र बोल के छोड़ दिया, भाग रहा था, पूरे ब्रह्मांड में रक्षा नहीं मिली। नारद मुनि बोले भगवान राम के चरणों में जाओ। बोले उन्हीं का तो ब्रह्मास्त्र पीछे पड़ा है, हाँ, उनके चरणों में कैसे जाऊं, वो थोड़ी माफ करेंगे। तो नारद मुनि कहते हैं तुमने श्री राम का प्रभाव देखा है, तुम शरण लोगे तो उनका स्वभाव देखोगे। <clears throat> यहाँ पे लिखा है ना, जो कोई असहाय अवस्था में श्री कृष्ण की शरण लेता है उसका भार कृष्ण ले लेते हैं। ये कृष्ण का स्वभाव है। ये प्रकृति चलाना, ये सब एक्सटर्नल मैनेजमेंट करना, ये प्रभाव है। तो हालांकि उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, मैं दो तीन पढ़ा, बहुत अच्छा है वो, कि असहाय अवस्था में थोड़ा चर्चा करेंगे। हम असहाय अवस्था में कब आते हैं और कहाँ शरण लेते हैं। यहाँ पे राधा vrindavan चंद्र के सामने आके जनरली हम असहाय अवस्था में नहीं आते हैं, तो वो चर्चा करेंगे इसके बाद। तो भगवान का जो प्रभाव होता है वो उनका ड्यूटी है, लेकिन उनका स्वभाव है शरण लेने का है, शरण देने का है। जीव का स्वभाव सेवा करने का है। जीव क्या कर रहा है? भगवान के प्रभाव को देखकर वो सोचता है कि मैं भी ऐसा प्रभाव दिखा सकता हूं। यहीं पे भगवान Anantadeva उससे क्रोधित हो जाते हैं।
वो प्रभाव नहीं है जीव का, जीव का स्वभाव ही सेवा करना है, उसका प्रभाव कुछ है ही नहीं। जीव का प्रभाव कब होगा? जब वह पूर्ण रूप से शरणागत होगा। एक बद्ध अवस्था में, हम बद्ध अवस्था में हैं, हम कुछ इच्छा करते हैं, पूरी होगी नहीं होगी पता नहीं, भगवान चाहेंगे तो पूरी होगी। Man proposes and God disposes. लेकिन शुद्ध भक्तों का कैसा है, वो इच्छा करते हैं और तुरंत पूरी हो जाती है, क्योंकि भगवान का उनके पास क्या रहता है, प्रीपेड, वो क्या रहता है, ब्लैंकेट अप्रूवल रहता है। जैसे प्रीपेड होता है ना, पहले से ही अथॉरिटी दे के रखी है भगवान ने अपने भक्तों को। इसीलिए भगवान के भक्त भगवान से भी ज्यादा करके दिखाते हैं। जो तीसरे अध्याय में भगवत गीता के 26 नंबर श्लोक है, न बुद्धि भेदम जनयेत, उस श्लोक में तात्पर्य में prabhupada जी लिखते हैं, कृष्ण बोलते हैं छोड़ दो इनको, लेकिन prabhupada जी लिखते हैं भक्त जो होता है ज्यादा दयालु होता है, वो फिर भी नहीं छोड़ता उनको। हाँ? जैसे prabhupada कहते हैं, जब prabhupada के शिष्यों ने पूछा कि हमारा तो कोई क्वालिफिकेशन ही नहीं है, हम कैसे भक्ति में आ गए? prabhupada कहते हैं तुम्हारा क्वालिफिकेशन मैंने बनाया है। तो वो prabhupada का प्रभाव था, क्योंकि prabhupada पूर्ण रूपेण शुद्ध हैं, इसीलिए वे वैसा प्रभाव दिखा सकते हैं जैसे भगवान दिखा सकते हैं, अंतर नहीं होता है। बद्ध अवस्था में हमारे ऊपर दया की जा रही है और हमें मौका दिया जा रहा है। जैसे यहाँ पे कहा कि <clears throat> ये भौतिक संसार का बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं ना, अब प्रचार करने जाइए तो यही प्रश्न पूछते हैं, क्यों भगवान ने दुनिया बनाई, हम्म, क्या जरूरत थी? और फिर हमारे भक्त कह देते हैं दुखालय है, और फिर कह देते हैं दुखालय में जो सुखालय ढूंढ रहे हो कैसे मिलेगा? हाँ, इट्स मैडनेस, पागलपन है जो दुखालय में सुखालय ढूंढ रहा है। जब बनाने वाले ने मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट डाला है तो उसको आप सही कैसे कर सकते हो? आप थोड़े ना इंजीनियर हो। <coughs> हाँ, Krishna has perfectly created this imperfect material world. और कर लो, क्या कर ले, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। हाँ, तो फिर क्या करना पड़ेगा? जब आपका मोबाइल में आप हरा बटन दबाते हो तो फोन कट जाता है, लाल बटन दबाते हो तो फोन रिसीव हो जाता है। हाँ, तो जब काटना है तब रिसीव हो जाता है, जब उठाना है फोन कट जाता है। तो फिर आप क्या करते हो? ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। अरे प्रभु जी अभी तो खरीदा, कल ये तब से बटन ऐसा उल्टा चल रहा है। तो फिर आप सर्विस सेंटर में जाते हो, है? क्योंकि आप फैक्ट्री में जा नहीं सकते।
अब मेन चेयरमैन के पास तो नहीं जाएंगे कंपनी के, फिर उनके ऑथोराइज सर्विस सेंटर होते हैं। ये इस्कॉन के मंदिर भगवान कृष्ण के ऑथोराइज सर्विस सेंटर है संसार के। तो यहां पे आइए और रिपेयर करिए। हरा बटन से कट हो रहा है कॉल, लाल बटन से रिसीव हो रहा है। वैसे ही बद्ध अवस्था में हम भोग भोगना चाहते हैं, उल्टा काम। हमारा काम है सेवा करना, लेकिन भोग करना चाहते हैं। तो फंक्शन कैसा है हमारा? पूरा उल्टा है। तो उसको सीधा करने के लिए भगवान ने अपने ऑथोराइज्ड एजेंट श्रील prabhupada जी के द्वारा यहाँ पे ऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर खोले हैं, और बहुत सारे अनऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर भी हैं। वहां पे जाने के बाद क्या होता है, फोन को आप अनऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर में ले जाओ तो फिर सर्विस सेंटर वाला बोलेगा इसका गारंटी खत्म, उस पर लिखा रहता है डब्बे में, फिर हम गारंटी नहीं लेंगे। तो अनऑथोराइज्ड सर्विस सेंटर में कोई चला गया फिर क्या करेगा? हाँ, ये तो prabhupada जी अत्यंत दयालु हैं, बोलते हैं ठीक है, फिर भी कुछ उसका उद्धार कर देंगे। हम्म, पूरा तोड़ ताड़ के फोन को लेके आए, चलो कुछ तो इसका करेंगे। हमारी चेतना क्या है ये हम सबको पता है, किस लेवल पे है हमको पता है। तो इसीलिए तो पूरा ब्रह्मांड बनाया गया है और मौका देने के लिए। लेकिन क्या लिखते हैं prabhupada, अधिकांश लोग इसका लाभ नहीं उठाते। हम लोग उठाते हैं ऐसा हमको लगता है। हम तिलकधारी हो गए, कंठीधारी हो गए, हाँ, और धोती कुर्ता पहन लिया, हम मंदिर ज्वाइन कर लिए, ऐसा लगता है हम उन अधिकांश लोगों में नहीं हैं। ठीक है, थोड़ा एक स्टेप आगे बढ़े हैं। <clears throat> जब कोई हवाई जहाज रनवे पे आता है तो उसकी स्पीड बढ़ती है, कम से कम रनवे तक आया है ना, बहुत देर कभी आधा घंटा टैक्सिंग करना पड़ता है, बहुत सारा लाइन लगा रहता है। तो जैसे तैसे रनवे पे आया, हाँ, आके वो थोड़ी देर रोकता है और स्पीड पकड़ता है। हाँ, उत्साह से, हम शुरू में आते हैं तो उत्साह से जप करते हैं, उत्साह से नाचते हैं। फिर वो स्पीड पकड़ के उसको क्या करना होता है, आगे वो टेक ऑफ करना होता है। तो उसके लिए एक थ्रस्ट बोलते हैं, फिजिक्स का वर्ड है, एक फोर्स लगता है और फिर संसार के चीज़ों को विरक्ति दे के ऊपर उठ जाता है। और नहीं ऊपर उठेगा तो क्या होगा? फिर आप जैसे अभी भक्त लोग सब हरिनाम करने गए थे, आप हरिनाम करने जाएंगे, ये प्लेन इधर रोड पे क्यों चल रहा है? इसका काम है उड़ने का, ही रोड पे क्या कर रहा है? वैसे ही हम भक्ति में आ गए, हमारा काम है ऊपर उड़ना, लेकिन हम अभी भी रोड पे ही घूम रहे हैं।
क्योंकि वो बटन दबा नहीं रहे हम लोग। और किस कारण से? संसार में आसक्ति के कारण से। अनेक प्रकार की आसक्तियां हैं। <clears throat> आसक्त पुरुष कैसे दिखता है कभी देखा है? ये देखिए, है ना, ये है आसक्त पुरुष। तो आसक्ति के कारण हम उड़ नहीं पा रहे हैं, टेक ऑफ नहीं हो पा रहा है इस भौतिक संसार से। और टेक ऑफ जो होता है, <clears throat> इसके पीछे लिखा है ना, prabhupada जी बोलते हैं मन को लगाओ, यहाँ पे है ये, मन कृष्ण की सेवा में लग जाता है तो इंद्रियां स्वतः लग जाती है। ये prabhupada जी एक लेक्चर में, ये तो किसी भागवतम का है, लेकिन लेक्चर में एक बड़ा सुंदर तरीके से समझाते हैं prabhupada. इंद्रियों को अगर आप लगाओगे सेवा में तो थोड़ी समय के लग के फिर वो इंद्रिय भोग करने को चाहेंगी, क्योंकि इंद्रियां इंडिपेंडेंट नहीं हैं। इसीलिए हम देखते हैं बहुत सारे लोग आते हैं, सेवा करते हैं, भक्ति करते हैं, लेकिन फिर चले क्यों जाते हैं? क्योंकि मन बाहर है, मन अभी भी इंद्रिय तृप्ति में लगा हुआ है। तो इंद्रियों से सिर्फ सेवा करने से अभी भी हम बॉर्डर पे हैं, डेंजरस पोजीशन में हैं, जब तक हमारा मन नहीं लगेगा। एक बार मन लग गया तो फिर इंद्रियां स्वतः लग जाती हैं। prabhupada जी पूरा बताते हैं चारों का कि मन लग गया तो इंद्रियां लग जाएंगी, और जब मन लगता है तो बुद्धि शुद्ध होती है, तब आत्मा आनंद प्राप्त करता है। अब हम मन को नहीं लगा रहे हैं कृष्ण के सेवा में और आनंद प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं, तो या तो फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे या तो साहित्य बन जाएंगे। और दोनों ही परिस्थिति में prabhupada जी की शरण को छोड़ के चले जाते हैं। अब तो भक्त लोग, जब मैक्सिमम लोग इंजीनियर हैं यहाँ पे, <clears throat> derivation होता है ना, हाँ, फिजिक्स में पूरा बड़ा डेरिवेशन लिखना होता है, दो दो पेज का डेरिवेशन होता है। एक स्टेप भी अगर आपका मिसिंग है तो आगे नहीं आएगा। वो बात अलग है कि फाइनल आंसर हमको पता है। मेरे साथ ऐसे होता था, मेरा मैथमेटिक्स बैकग्राउंड नहीं है, वो स्टेप भूल जाता था क्योंकि मैं तो रट के जाता था ना, स्टेप्स भूल गए। अभी जो लोग इंटेलिजेंट होते हैं वो step by step step by step जाते हैं और फाइनल प्रोडक्ट पता है और लिख देते हैं फाइनल प्रोडक्ट हेंस प्रूव्ड, बाकी देख लेंगे गुरुजी। तो यही है, हमको पता है फाइनल प्रोडक्ट क्या है, कृष्ण प्रेम। वो चैतन्य महाप्रभु जैसे कीर्तन करते हुए सबको लीड कर रहे हैं ना, वहीं पीछे मैं भी हूं। ये फाइनल प्रोडक्ट है, no doubt about it. Chaitanya Mahaprabhu के इस मंडली में हम पीछे हैं, चल रहे हैं, ये फाइनल प्रोडक्ट है। लेकिन जब तक पूरा डेरिवेशन नहीं लिखेंगे मार्क्स कैसे मिलेगा? तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग छोड़ देते हैं।
हम और सबसे बड़ा चीज क्या है, स्टेप बाय स्टेप में एक सबसे बड़ा चीज आता है संघर्ष। जो साधक संघर्ष को गले लगाएगा, कृष्ण सेवा करने में, prabhupada की सेवा करने में, भक्ति करने में, जप करने में, रीडिंग करने में, हियरिंग में, संघर्ष को वो आलिंगन करेगा, वही वहां पहुंचेगा। क्योंकि संघर्ष भगवान स्वयं दिखाते हैं, श्री रामचंद्र आते हैं, कितना संघर्ष उनके जीवन में, कितने उदाहरण से सिखाते हैं। भगवान कृष्ण आते हैं, वे भी सिखाते हैं संघर्ष है। हाँ? कभी पूछा ऐसा प्रश्न आपसे किसी ने या आपके मन में आया हो कि भक्ति जब नहीं करते थे तो सब कुछ अच्छा चल रहा था, ये भक्ति करने के बाद, दीक्षा लेने के बाद इतना एंग्जाइटी, इतना टेंशन, हाँ, ऐसा लगता है हम लोग मनोरोगी हो गए हैं। हमको तो मनोविशेषज्ञ बनना है, प्रचारक को, हम मनोरोगी हो गए हैं, ऐसा लगता है ना। इसका कारण है, हाँ, क्योंकि हम जो हैं उस संघर्ष को करना नहीं चाहते, हम जंप करना चाहते हैं। ब्रज की लीलाओं में भगवान कृष्ण के प्रकट होने से पहले नंद बाबा, जशोदा माता और सारे गोप गोपियां आनंद में रह रहे थे। कृष्ण के आने के बाद क्या हुआ? हाँ, आए दिन असुर आ रहे हैं, आए दिन असुर आ रहे हैं। आचार्य बताते हैं कृष्ण एक दिन में दो असुरों को मारते थे, एक प्री लंच, एक पोस्ट लंच। हाँ, वो तो टाइम नहीं था ना परीक्षित महाराज के पास डिटेल में जाने का, तो मेन मेन बता दिए। तो कितना संघर्ष हुआ, अच्छा खासा चल रहा था इंद्र पूजा, उसको आके भंग कर दिया, फिर संघर्ष चालू हो गया। तो कृष्ण के आते ही जीवन में संघर्ष चालू हो गया, तो हम क्यों पीछे हट रहे हैं? हाँ, हमको ब्रजवासी बनना है ना, इमिटेट करना है ना ब्रजवासियों को, तो उनके संघर्ष को इमिटेट करिए, पता पड़ जाएगा हाँ, कैसे शुद्ध होंगे हम। जो साहित्य लोग हैं ना, उनको बताइए <clears throat> कि सिर्फ कृष्ण रास नहीं रचाते हैं, हाँ, गोपियों को उठाने वाले असुर भी आ जाते हैं। आता है ना गोपियों को डराने वाला, एक तो द्विविदा आता है, हाँ, वो भी परेशानी है, शंखचूड़ आता है, तो ऐसा नहीं है, तो वो भी संघर्ष हमको सहना पड़ेगा। तो जब हम कृष्ण से जुड़ते हैं तो समुद्र मंथन होता है, अब मंथन होता है तो जहर तो निकलेगा। हलाहल देख के तो देवता डर गए थे, असुरगण डर गए थे, यहां तक कि भगवान अजीत बोलते हैं भागो भागो भागो, ये हलाहल है मार देगा, भागो भागो, शिव के पास चलो, महादेव रक्षा करेंगे। तो कई बार लोग सोचते हैं अच्छा महादेव भगवान से बड़े हो गए। आप किसी कंपनी के मालिक के पास जाते हो और कुछ छोटा छोटा सेवा लेके जाते हो, बोलते हैं जाओ मेरा सेक्रेटरी कर लेगा, तो थोड़ी ना सेक्रेटरी बड़ा हो जाता है। भगवान अजीत महादेव का गुणगान करना चाहते हैं, हा? उनका नाम देना चाहते हैं नीलकंठ, तो इसीलिए सब भाग गए। तो हलाहल से सब भाग गए। हम जब जप करते हैं तो हमारे हृदय में भी हलाहल निकलता है, अंदर बाहर सब जगह भर जाता है, जहर ही जहर भर जाता है, हा? और फिर क्या होता है, एक आत्मा है उसके आसपास हलाहल है, दूसरा आत्मा है उसके आसपास हलाहल है, जब पास में आते हैं तो फिर क्लैश होता है, क्या करेगा? हाँ, फिर सब जगह सर्वत्र यत्र यत्र सब जगह सिर्फ हलाहल ही फैल जाता है। लेकिन अगर वो सब होते हुए भी आप शांति से अपना सेवा, शांति से मतलब एक तो ये शांति का बड़ा तकलीफ है, ये शब्द हम प्रयोग करते हैं लेकिन शांति मिलने नहीं वाली है। prabhupada जी कहते हैं माता यशोदा कभी शांत है? एक मॉर्निंग वॉक में कहते हैं कभी भी माता यशोदा को शांति नहीं होती, भक्त शांत नहीं होते। शांत वो होते हैं जिनको फोटो पे टंग जाते हैं, हार लगा देते हैं। भक्तों को क्या है, वो क्यों शांत होना चाहते हैं? हाँ, वो तो एक्टिव होना चाहते हैं। तो संघर्ष हम जब कृष्ण के लिए करते हैं, गुरु के लिए करते हैं, सहते हुए आगे बढ़ते हैं। आता है फ्रस्ट्रेशन, नो प्रॉब्लम, उसको हम निकाल सकते हैं, हर बार थोड़ी ना सह पाएंगे। तो फिर इसीलिए तो ददाति प्रतिगृह्णाति गुह्यम आख्याति पृच्छति। किसी भक्त के साथ बैठ के थोड़ा सा बात कर लो, निकाल दो, it's okay. उस समय दूसरे भक्त को अपना नहीं निकालना चाहिए, उसको फिर कह, वो फिर गड़बड़ हो जाता है। कई बार ऐसे दोनों निकाल लेते हैं और फिर दोनों गायब, फिर रजिस्टर में से अटेंडेंट नाम हटा देना पड़ता। लेकिन ये सिस्टम है, ठीक है, हम सब हैं, कभी किसी से निकाला ठीक है, लेकिन उत्साह को रखना है। prabhupada जी का एक पांच मिनट का डिपार्चर एड्रेस है कहीं पे, है ना, मैं अंतर्दीप ब्रो को भेज दूंगा व्हाट्सएप पे। पांच मिनट का है, इतना सुंदर उत्साह निश्चय धैर्य, इस पे बोलते हैं, उत्साह पे फोकस करते हैं prabhupada. बोले उत्साह खत्म, आप dead, you are a dead body without enthusiasm.
और दूसरा फोकस करते हैं तत् तत् कर्म प्रवर्तनात् पे थोड़ा सा बोलते हैं, लेकिन सतोवृत्ते। हमारी डीलिंग्स में डिप्लोमेसी नहीं होनी चाहिए, पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, हाँ, स्ट्रेट फॉरवर्ड डीलिंग्स होनी चाहिए। और एक चीज़ और बोलते हैं, सिर्फ पाँच मिनट का, लेकिन इतना पावरफुल वो prabhupada ने एड्रेस दिया। हाँ, तत्तत् कर्म प्रवर्तनात् पे prabhupada बोलते हैं कि मैं आशा करता हूं कि जो मैंने सिस्टम बनाया है उसको आप लोग फॉलो करेंगे मेरे जाने के बाद, और करोगे तो कृष्ण का कृपा मिलेगा। अब यहां पे क्या दिया है, जीव स्वतंत्र हो जाता है। अब देखिए, हम जो भी भक्ति में आए हैं भौतिक संसार के स्वतंत्र का, स्वतंत्रता को छोड़ के आए हैं। हम स्वतंत्र थे, जो भी कोट अनकोट स्वतंत्रता थी हमारी वो चल रहा था। हमने उस स्वतंत्रता को छोड़ा ना, पढ़ाई, जॉब, घर, परिवार सब छोड़ के आ गए कृष्ण के ऊपर डिपेंडेंट होने के लिए, शरणागत होने के लिए। सही बात है। लेकिन होता क्या है, हम फिर स्वतंत्र हो जाते हैं अंदर आके, यहां तकलीफ चालू हो जाती। तो इसीलिए ये क्यों हो रहा है, क्योंकि हम आर्टिफिशियल जीवन जी रहे हैं। भूरिजन प्रभु कहते हैं एक लेक्चर में कि भक्तों का जीवन सबसे स्वाभाविक नेचुरल जीवन होता है। कुछ भी करते हैं बड़ा नेचुरल स्वाभाविक होता है। लेकिन अभी ये कली का प्रभाव बोलें, हमारे मन का प्रभाव बोलें, या हमारा हृदय दौर्बल्यता बोलें, हम वो नेचुरल जीवन नहीं जी रहे हैं। सबके लिए नहीं बोल रहा हूं, कुछ भक्तों के लिए। इसीलिए वो अंदर तकलीफ हो रहा है बहुत। फिर हमारे मन में आता है कि पहले तो वो तकलीफ नहीं था जब मैं हॉस्टल में था, ये वॉइस में शिफ्ट होने के बाद तकलीफ क्यों हो रहा है? क्योंकि वो सडनली जंप करना चाहता है। फॉल्स एक्सपेक्टेशंस दूसरे भक्तों के हमसे और हमारे भी हमसे गलत एक्सपेक्टेशन है। हम शुद्ध हुए नहीं हैं तो सडनली शुद्ध भक्त जैसा व्यवहार करना चालू कर देते हैं। फिर हमको रियलाइज होता है अभी तो मंथन चालू हुआ है, और फिर हमारे अनर्थ बाहर निकलते हैं। तो अगर नेचुरली क्या लेना है कि ठीक है हमको भगवत धाम जाना है, कम से कम यहां तक आ गए, एक इच्छा हो गई, हाँ, पूर्व जन्मों की भक्ति से इच्छा प्रकट होती है कि जाना है। उसमें भी परम सौभाग्यशाली हम सब हैं जो इस्कॉन से कनेक्ट होते हैं।
तो सब इस्कॉन से कनेक्ट हो गए, चाहे ब्रह्मचारी हो चाहे गृहस्थ हो, सब इस्कॉन से कनेक्ट हो गए, prabhupada की शरण में आ गए। prabhupada जी उस पर कोई भेद नहीं करते। लेकिन अभी चलना है ना। अगर आप पूना से ट्रेन लेते हैं vrindavan के लिए, गोवा एक्सप्रेस जाती है ना, तो पूना से चढ़ते हैं सवेरे चार बजे, तो आप बैठ जाते हैं और थोड़ा सा जप करते हैं आंख बंद करके, और आंख खोलते हैं तो थोड़ी vrindavan आ जाएगा। हाँ, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि हम चल रहे हैं उस मार्ग पे, लेकिन संघर्ष है। <clears throat> स्लीपर क्लास और एसी क्लास में फर्क क्या है? अब ट्रेन का बात आया तो थोड़ा देखते हैं। इस मौसम में अगर स्लीपर में जाएंगे तो कहीं बारिश मिलेगी, कहीं धूप मिलेगी। ठंडी का मौसम होगा तो ठंड भी मिलेगी। जैसा बाहर वातावरण होगा वैसा अंदर मिलेगा आपको। तो ट्रेन स्पीड से चल रही है तो बारिश भी आ जाती है, पूरा सामान गीला हो जाता है, गर्मी बहुत लगती है। जो भक्त जाते होंगे आंध्र प्रदेश प्रचार करने तो कितना गर्म हो जाता है वो पूरा एरिया, और ठंड भी लगती है। लेकिन जो एयर कंडीशन में बैठा होता है, हाँ, एसी डब्बे में बैठा होता है, उसको कुछ नहीं होता। उसको बारिश नहीं परेशान करती, उसको सर्दी नहीं परेशान करती, उसको गर्मी नहीं परेशान करती। एक बार मैं दिल्ली से आ रहा था बॉम्बे, तो टिकट नहीं था तो एसी क्लास में टिकट हुआ, और दिल्ली से चढ़े थे, दिसंबर का महीना था, तो पूरा थर्मल सब पहन के, थर्मल पहन के, फिर धोती कुर्ता पहनो, सॉक्स दो दो पहन लो, फिर स्वेटर पहन लो दो, फिर मफलर पहन लो, सब पहन के बैठ गए, क्योंकि बाहर तो सर्दी है। अंदर एक एक करके उतारना पड़ा, क्योंकि एयर कंडीशन डब्बे में क्या होता है, वो लोग टेम्परेचर को मेंटेन रखते हैं बाईस और चौबीस के पास। तो ये आप सादे कपड़ों में बैठ गए, आराम रहता है। तो जो बाहर व्यक्ति है, जो bhakti नहीं कर रहा है, वो उसका जीवन कैसा है? स्लीपर डब्बे जैसा। और भक्तों का जीवन कैसा है? भौतिक संसार में रहते हुए ट्रेन चल रहा है, लेकिन एसी डब्बे जैसा है, बाहर का प्रभाव नहीं पड़ता है, है ना? अब आप सोच रहे होंगे प्रभु जी आप कुछ भी बोलते हो, ऐसा तो होता नहीं, हम तो bhakti में आ गए हैं। तो क्योंकि अभी हमारा जो डब्बा है वो स्लीपर से एसी में ट्रांजिशन में है, तो अभी भी अंदर हवा पानी आ रहा है, थोड़ा देर बैठे रहिए, वेल्डिंग चल रहा है, हाँ वो काम हो जाएगा। अब उतर जाएंगे हम ट्रेन से तो फिर धोखा हो जाएगा।
अब रही संघर्ष की बात, तो कोई बोलेगा प्रभु बाहर भी संघर्ष है अंदर भी संघर्ष है, फर्क क्या है? फर्क है। आप स्टेशन पे खड़े हैं, पूना स्टेशन पे ट्रेन पकड़ने के लिए खड़े हैं, ट्रेन का अनाउंसमेंट हो रहा है, आ रही है आ रही है, आप खड़े हैं खड़े हैं, ट्रेन आ ही नहीं रही। दस मिनट हो गया, बीस मिनट हो गया, आधा घंटा हो गया, एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, फ्रस्ट्रेट होंगे। हाँ, क्योंकि ये भी नहीं बोल रहे हैं कि दो घंटा लेट है, बस आ रही है आ रही है आ रही है, तो आता तो नहीं है। तो ऐसे ही हमको बोला जाता है बस करते रहो, सब हो जाएगा, करते रहो, तो करना पड़ेगा। तो एक आप प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, दूसरा व्यक्ति ट्रेन के अंदर बैठा है, वो भी ट्रेन आउटस्कर्ट पे रुकी है दो घंटे से, दोनों ही परेशान होंगे, वो भी परेशान है, लेकिन वो ट्रेन के अंदर है, आप ट्रेन के बाहर हैं। आपको धूप मिल रही है, सर्दी मिल रही है, बारिश मिल रही है, उसको नहीं मिल रहा है। ये संघर्ष है भक्ति में आने के बाद और भक्ति के बाहर वाले के जो डिफरेंस है। तो संघर्ष को जब तक आलिंगन नहीं करेंगे तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। और संघर्ष कहाँ नहीं है? आपको बस में बैठ के यहाँ से स्टेशन जाना है तो टिकट लगता है पीएमटी बस में दस रुपया बीस रुपया। अगर आपको उसी बस में बैठ के आपको और थोड़ा दूर जाना है, हाँ, तो और ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, और ज़्यादा दूर जाना है तो और ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। पैसा जेब से निकालने का संघर्ष तो हो ही रहा है। अब हमको जाना है भगवत धाम, लॉन्गेस्ट फ्लाइट लेनी है तो फिर कीमत तो चुकानी पड़ेगी। तो ये हम यहाँ तक पहुंच गए हैं और भगवान बड़ी आशा लगाए बैठे हैं कि यहाँ पे आ गया है। हाँ, क्यों आशा लगाए बैठे हैं? ये देखिए लिखा है, the Lord is more anxious to take us back into his kingdom than we can desire. और बड़ा आशा लगाए बैठे हैं, अब आया अब आया अब आया। हाँ, और हम दरवाजे पे बैठ जाते हैं। तो कठिनाई होगा जीवन में, लेकिन अगर आगे बढ़ते रहेंगे, अलग अलग प्रकार की कठिनाई होगी, लेकिन ये सब मन का है। किसी भक्त ने कुछ बोल दिया, चाहे वो हमसे सीनियर हो, चाहे जूनियर हो, चाहे इक्वल हो, आपका पिताजी ने आज तक डांटा नहीं होगा ना आपको? मारा तो बिल्कुल नहीं होगा। मम्मी ने तो कभी थप्पड़ मारा नहीं होगा। अगर बड़ा भाई होगा तो उसने गुस्से में घूसा नहीं लगाया होगा। वो तो हमको याद नहीं आता कष्ट। एक वैष्णव हमारे भले के लिए कुछ बोल देते हैं तो वो क्यों याद होता है? प्रभु जी दस साल पहले आपने मुझे याद है, दस साल पहले मैंने आपको क्या कहा था और थोड़ा सा गलती हुआ तो आपने कितना, दस साल याद रखता है।
हाँ? संघर्ष तो पहले भी मिला। आपको ऑफिस में जो भी जॉब किया है, हाँ? आपका मैनेजर, आप तो बोलते ही हो ना कि ये कंस का अवतार कलयुग में फिर से आ गया है, लेकिन फिर भूल जाते हैं। तो आप समझिए कि हम कहीं भी रहें, हमारे थोड़े कर्मों का फल तो भुगतना पड़ेगा, लेकिन भक्ति में आने के बाद वो पूरा कंप्रेस्ड हो जाता है, वो पूरा कंप्रेस्ड हो जाता है। और कई बार क्योंकि कंप्रेशन होता है तो क्या होता है, थोड़ा इंटेंसिटी बढ़ जाती है। भगवान चाहते हैं, क्या लिखा है, भगवान चाहते हैं आप जल्दी आओ। भगवान बोलते हैं इसका सौ किलो का कर्मा है, एक एग्जाम्पल लेते हैं, उसको एक किलो करना है, हाँ, लेकिन थोड़ा फिर फिर फोर्स ज्यादा लगेगा ना, जल्दी से शुद्ध करके भगवान निकालना चाहते हैं। तो अगर हम संघर्ष को हंसते हंसते ले लें कि ठीक है, हो गया, किसी ने कुछ बोल दिया, परेशानी तब होती है जब कोई नहीं बोलता है, तभी भी परेशानी होती है। किसी को परेशानी है, किसी ने कुछ बोल दिया, किसी को परेशानी, मेरे को बोलता ही नहीं कुछ, ओ प्रभु ने ऐसा निकल गया सामने से, मेरे को देखा भी नहीं, मैं हरे कृष्णा बोला था, वो भी परेशानी हो जाती है। हाँ, भाई नहीं देखा इसीलिए आपको नहीं रिस्पॉन्स किया, इतना सरल चीज है। सो माइंड, आप कली में कली का प्रभाव देखिए। परम पूज्य गौर कृष्ण महाराज एक बार क्लास में कहे थे, परीक्षित महाराज ने जब दंड दिया था कली को, दंड दे मारने ही वाले थे, लेकिन फिर बोले कि तुम चार स्थानों में रहो। तो बोले क्या मजाक करते हो, ये चार स्थान आपके राज्य में है ही नहीं, तो मैं कहाँ जाऊं, हाँ, मर जाऊं क्या, कुछ तो दो, शरण लिया हूं आपकी। परीक्षित महाराज बोलते हैं पांचवी जगह पे जा, जहां पे धन का होर्डिंग होता, धन एकाग्र होता। कहीं पे भी भौतिक चीज को एकाग्र करेंगे वहां कली आएगा। इसीलिए prabhupada जी ने हमेशा कहा, don't keep money in bank, print books, construct temples. Prabhupada का क्लियर इंस्ट्रक्शन है। क्यों? कुछ तो सोचा होगा ना prabhupada, क्योंकि धन एकत्रित होगा। और उस समय तो धन ही नहीं था, उस समय के लोग भी, भक्त लोग सोचते होंगे prabhupada जी बोल रहे हैं पैसा मत रखो, था एक कन्वर्सेशन में अभी पढ़ रहा था, था prabhupada के अकाउंट में, यानी इस्कॉन का बैंक अकाउंट में तब कुछ चार लाख रुपए था उस समय। prabhupada के एक बैंक अकाउंट में चार लाख था बीबीटी का। तो परम पूज्य गोपाल कृष्ण महाराज बात कर रहे थे, बोले हमको पैसा चाहिए, गोडाउन बनाना है हरे कृष्णा लैंड में। तो prabhupada बोले कि महाराज तो बोले मुझे लोन दे दीजिए आप, मैं वापस दे दूंगा। तो बीबीटी लोन देता था।
तो prabhupada ने कहा मेरे पास चार लाख रुपए हैं, मैंने निकालने बोला है, वो तुम रख लो। महाराज मुझे पीपीटी गोडाउन बनाऊं कि बुक प्रिंट करूं? बोले जो तुमको ठीक लगता है, बट प्रिंसिपल इज कैश नहीं रखना, वहां कली घुसता है। अब कली को पांच जगह तो दे दिए, कली खुश हो गया कि हाँ ये एक जगह है जो हर जगह मिलेगा, ये संस्थाओं में भी मिलेगा, भले चार चीजें मिले ना मिले, ये मिलेगा। ये गोवर्धन में जो बाबा जी लोग हैं उनके पास भी मिल जाएगा, ये ऐसी चीज है। हाँ? अब कली हंसने लगा, तो परीक्षित महाराज बोले हंसता क्यों है, इतना चिढ़ाते हुए हंस रहा था। बोला ये तो अब आपने ये दे दिया ना मेरे को, अब देखना। बोले क्या देखना? मैं सबको bhakti कराऊंगा, हरे कृष्ण महामंत्र का जप कराऊंगा सभी लोग को, और तुमको कहीं एंटर नहीं होने दूंगा। तो कली और जोर से हंसने लग गया। तो परीक्षित महाराज बोले हुआ क्या, क्यों हंसता है? बोलते महाराज आप हरे कृष्णा जप कराओगे, सबको शुद्ध करोगे, मुझे जगह नहीं दोगे, ठीक है, लेकिन मैं हरे कृष्णा जप करने दूंगा तब ना। इसीलिए जब हम जप करने बैठते हैं तो मन भटका दिया जाता है। आप समझिए, हम सब एक यूनिट हैं, कॉमन एनिमी। लेकिन वो कॉमन एनिमी क्या करता है, फूट डाल देता है। भारत पे आ, अपना अधिकार जमाना दुनिया के किसी भी देश के लिए संभव नहीं था, लेकिन ब्रिटिशर्स आ गए फिर। हाँ, पाँच सौ साल मुगलों ने कितना राज किया, उसके पहले भी इतना हुआ, लेकिन कुछ नहीं हुआ, भारतीय संस्कृति इंटैक्ट रही। फिर मुगल ब्रिटिशर्स आए, सब छिन्न भिन्न कर दिया, आपस में फूट लगा के। तो यही कली का काम है कि आपस में फूट डालो। तो अगर कोई आपको कोई दुख दे रहा है या दुख दे नहीं रहा है, ऐसा बोलना चाहिए कि किसी भक्त से आपको दुख मिला है, हा? तो समझ जाइए, एक आपके कर्मों का फल है। दूसरा, कभी-कभी हम इस पे कन्विंस नहीं होते, हालांकि हम प्रचार करते हैं कर्मों का फल है, लेकिन हमको मिलता है तो हम कन्विंस नहीं होते। दूसरा, ये प्रकृति के तीन गुणों का प्रभाव है जो हम सब पे है। तो सामने वाले पे प्रकृति का रजोगुण तमोगुण का प्रभाव हो गया, और उसने आपके ऊपर ट्रांसफर कर दिया, ठीक है, वो निकल जाता है। आप देखेंगे कोई भक्त कुछ बोल भी दिया, कोई डांट भी दिया, वो थोड़ी देर बाद शांत हो जाता है, क्योंकि गुण चेंज हो गया। और तीसरा, ये कली जो हमारा कॉमन एनिमी है, ये करवा रहा है। इसीलिए prabhupada जी ने क्या कहा, if you want to show your love to me, cooperate. और कुछ नहीं बोले, कुछ ज्यादा हाई एक्सपेक्टेशन नहीं रखे, बस कॉपरेट करो, क्योंकि कॉमन एनिमी है। तो ये हम करेंगे, थोड़ा सा सह लेंगे और संघर्ष को आनंद से, कृष्ण के लिए आनंद से संघर्ष करना चाहिए। लास्ट उदाहरण देते हैं, फिर रोकते हैं हम। prabhupada जी बोलते हैं ना कि कोई आपका अगर पैसा चोरी कर ले, आप ट्रेन में जा रहे हो तो आपको बड़ा गुस्सा आता है, अगर वो पकड़ा जाएगा तो आप उसको पीट दोगे। लेकिन जब रात को घर आते हैं तो पत्नी प्रेम से पॉकेट निकाल लेती है और आपको लगता है आहा कितना प्रेम करती है मेरे से, है ना। दोनों ही सिचुएशन में पैसा निकला है। तो जब पैसा निकलाता है, हाँ, एक गृहस्थ परिवार के लिए कितना उनको संघर्ष करना पड़ता है जो भक्त बाहर रहते हैं। भक्त और भक्त इतना पैसा कमाने में संघर्ष, फिर पैसा रखने में संघर्ष, फिर खर्च करने में संघर्ष। ये तो भागवतम में दिया है ना, ग्यारहवें स्कंद में, पैसा कमाना, रखना और खर्च करने में संघर्ष होता है। तो मैं सोचता था खर्च करने में क्या संघर्ष हो रहा है, और इधर चोट लगता है, बहुत बहुत तकलीफ होता है, पैसा निकलता नहीं है। पैसे को दूसरा शरीर बताया है मनुष्य का, एक शरीर और दूसरा शरीर पैसा है, तो इसलिए वो छूटता नहीं है। हाँ? तो कोई डोनेशन दे रहा है तो मतलब उसके अंदर कितना सुकृति होगा तभी वो शरीर छोड़ पा रहा है। हाँ? तो ऐसे छोटे छोटे दधीची संसार में हैं, और आप जो हैं वो पूरा सब कुछ छोड़ के सब शरीर के साथ इधर आ गए। तो इतना संघर्ष करना पड़ता है बाहर, अंदर संघर्ष छूट जाएगा क्या? ये भ्रम है हमारा कि हम अभी मंदिर में आ गए, prabhupada, हाँ तो prabhupada जी करेंगे, तो prabhupada ने खुद संघर्ष किया, prabhupada के शिष्यों ने संघर्ष किया, आप कुछ नहीं करेंगे, आप भी तो थोड़ा करिए। या तो वॉलेंटरी संघर्ष करो या तो फिर आपको शुद्ध किया जाएगा। हाँ? उद्देश्य तो कृष्ण का पूरा होना चाहिए, because he is anxious. अब कृष्ण के एंजाइटी को कम करना है कि नहीं? कृष्ण की एंजाइटी को कम करना है तो इसको सहना पड़ेगा। हरे कृष्ण। श्रील prabhupada की जय।
प्रभु जी जैसे आपने उत्साह के बारे में बताया था, तो उत्साह क्या होता है, कैसे मतलब देखें कि उत्साह है या नहीं भक्ति में, कैसे पता चलेगा?
उत्साह है कि नहीं है?
उत्साह सही बात है, उत्साह तो है, लेकिन उत्साह को प्रैक्टिकलिटी में कैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे, एक्शन में कैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे? तो उत्साह हमारा को सवेरे मंगल आरती उठने के लिए उत्साह, हाँ, क्या हम रात को सोते हैं तो ऐसा लगता है क्या, अरे अभी सो जाऊंगा, जल्दी सवेरे उठ के और दर्शन लेने के बाद हरे कृष्ण मंत्र जप करूंगा ध्यानपूर्वक। इस भाव से कितने भक्त सोते हैं रात को, उसको उत्साह कहते हैं। हाँ? फिर उत्साह होता है इंस्ट्रक्शन को पालन करना, भगवान के इंस्ट्रक्शन, गुरु के इंस्ट्रक्शन, अथॉरिटी के इंस्ट्रक्शन, इसमें हम कितना उत्साह दिखा रहे हैं। तीन चीजें होती हैं, तीन लेवल के भक्त होते हैं, हाँ, या तीन कॉन्सेप्ट होते हैं ऐसा बोलना चाहिए। एक होता है भक्ति में आना, दूसरा होता है भक्ति में टिके रहना, तीसरा होता है भक्ति में प्रगति करना। तो भक्ति में आ जाते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन टिक नहीं पाते। क्यों? क्योंकि बहुत सुपरफिशियल लेवल पे रहते हैं, उनका हृदय अभी भी भक्ति में लगा नहीं है, उत्साह नहीं है, इंस्ट्रक्शन को पालन नहीं करते, इंक्वायरी नहीं करते, जिज्ञासा नहीं है। दूसरा लेवल का जो है भक्ति में टिका हुआ है, उसको जो बोलो वो करता है, लेकिन अपने से वो सेल्फ इनिशिएटिव नहीं ले रहा है, उसके लिए उत्साह नहीं है, तब वो भक्ति में प्रगति करेगा। तो जितना आपका उत्साह बढ़ता जाएगा उतना भक्ति में प्रगति करते जाओगे। हरे कृष्णा। यस प्रभु। प्रभाव एंड स्वभाव।
So I have one question. Like sometime what happened? Uh, we have, we have some uh, close friends. Then uh, so when he behave like a prabhav, then we thinking like he behaving like a swabhav, and when he behave like a swabhav, then we think like he behave like a prabhav. So due to that, conflicts will happen. So how to understand this point and how can be uh, talking? Uh, the friendship should be in proper manner.
तो मैंने आपको ऑलरेडी बोला था कि अगर आपका जो मित्र है, भक्त है, वो कुछ अलग है ना, अपने स्वभाव से नहीं, स्वभाव क्या है, जीव स्वरूप है कृष्ण नित्य दास, पर ये स्वभाव को छोड़ के हमने प्रभाव नहीं वर्ड यूज किया, वो कृष्ण के प्रभाव को अपना प्रभाव जैसा वो है ना अधिकार जमता है, तो उससे उसकी कंडीशनिंग है। तो पहले समझना चाहिए उसने अगर आपके साथ कुछ ऐसा किया जो आपको लगता है अगर नहीं होना चाहिए था, नहीं बोलना चाहिए था, तो आपका कर्म है, उसके ऊपर माया का प्रभाव है और दोनों के बीच में कली का प्रभाव है। एक्सेप्ट कर लो, सिंपल है। आप थोड़ी देर एक्सेप्ट करो। कोई भी भक्त कितना भी, कुछ लोग होते हैं ना जल्दी से क्रोधित हो जाते हैं, लेकिन जितना जो क्रोधित होने वाला साधक होता है आप देखेंगे उतना इमोशनल है। क्रोध का कारण बहुत सारे होते हैं, इनसिक्योरिटी क्रोध का कारण होता है। तो इमोशनल होते हैं कुछ लोग, वो क्रोध को तुरंत दे देते हैं और दस मिनट बाद तुरंत आपके साथ वापस नॉर्मल बात करने लग जाएंगे। लेकिन आप क्या करते हैं, आपके अंदर दूसरा भक्त क्या करता है, उसको धारण करके रखता है, ये डेंजरस है। वो भूल भी गया लेकिन आप धारण कर लिया, तो उसको धारण नहीं करना चाहिए, नहीं तो हमारा बहुत तकलीफ हो जाएगा। सबके इमोशंस को हम धारण करते रहेंगे, फिर एक दिन आएगा कि आपको लगेगा कि ना ये मिसफिट है, मैं हाँ कुछ गड़बड़ है, and then you will look another option which does not exist. फिर आप ऑथोराइज्ड एजेंट के पास से अनऑथोराइज्ड एजेंट्स के पास पहुंच जाते हैं। Yes Prabhu.
Hare Krishna Prabhuji. Uh, Prabhuji, you said that, uh, to um, engaging our senses in the service, uh, does not, um, help us for a long time because, uh, senses are not independent. Because mind is independent, we have to put our mind and heart in the service, then only we could be able to progress and become. Currently, in our conditioned state, mind will go in the reverse direction and we don't have strength to pull it back and engage in the service. And rather, we have very less strength that will be, uh, carried away by mind and listened by it, whatever it is saying, rather than to superiors or some, uh, someone who is helping us in spiritual life. So we try to neglect the minds and, uh, try to engage artificially in services without, uh, proper absorption or something. Currently, that is our state, Prabhuji. Whatever you said, how to apply that, uh, that is my first question, Prabhuji. And second question is that you...
Okay, let me reply to first question.
Okay, Prabhuji.
So देखिए, हमारी परिस्थिति वैसी है कि मन तो अभी नहीं लगा है कृष्ण में, है ना। इनका प्रश्न है मन लगा नहीं है, बाहरी रूप से हम इंद्रियों से सेवा कर रहे हैं, कम से कम उतना तो कर रहे हैं, उसको कंटिन्यू कीजिए, उसको डिसकंटिन्यू मत कीजिए, छोड़ मत दीजिए। भले रस आ रहा है नहीं आ रहा है, हमको सेवा करते रहनी चाहिए। दू-, कई बार ऐसा होता है कि मेरे साइकोफिजिकल नेचर के हिसाब से मुझे सेवा नहीं दी, इसलिए मुझे आनंद नहीं आ रहा है। तो साइकोफिजिकल नेचर तो कंडीशन नेचर है ना, psychophysical nature itself is condition, उस पे क्यों डिपेंड हो रहे हैं हम? करना चाहिए, prabhupada जी बोलते हैं वर्णाश्रम करना चाहिए, लेकिन हर समय पॉसिबल नहीं होता ना। इसीलिए तो prabhupada ने कहा जो डीटी का श्रृंगार कर रहा है या जो झाड़ू लगा रहा है मंदिर हॉल में, दोनों सेम है। अगर भगवान कृष्ण आपके पास आते हैं और आपको बोलते हैं मेरा जो, अ, नुपुर है, पायल मैंने पहनी है, थोड़ा सा खुल गया है, उसको थोड़ा बांध दो, मैं नहीं करेगा। ओ, उसको आप मुकुट बांधने के लिए बोलते हो, मेरे को पायल बांधने के लिए बोलते हो, मैं क्यों करूंगा? दोनों तो कृष्ण का सेवा है ना।
तो ये भी एक साइकोफिजिकल, ये भी कंडीशनिंग, ठीक है, अथॉरिटीज ट्राई करते हैं कि उस हिसाब से, लेकिन उतने फिर तादाद में भक्त होने चाहिए ना, तो नहीं है तो फिर जो सेवा मिली उसको करते रहो, चाहे आपका नेचर हो चाहे ना हो, उसको करते रहो, don't discontinue. इसीलिए फिर मन का क्या करें, इसीलिए पहला जो उपदेश दिया गया है वो है गुरु पादाश्रय। हमको शरण लेनी पड़ेगी। मन नहीं बोलता है तो भी शरण लेनी पड़ेगी। तो ऐसा लगेगा कि आर्टिफिशियली हम कर रहे हैं, वो भी चलेगा। दवाई खाने का मन नहीं करता फिर भी हम खाते हैं, तो वो करते रहना चाहिए। तो इससे क्या होगा, एक तरफ गुरु है और एक तरफ आप कृष्ण की सेवा कर रहे हो इंद्रियों से, तो बीच में मन का क्या होगा, धुलाई होगा। और धीरे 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 करोड़ों अरबों जन्मों से जो मन अशुद्ध हुआ है उसको कुछ समय तो दीजिए। एक दो साल में, पांच साल में पूरे अशुद्ध नहीं होगा वो, थोड़ा समय लगेगा। और तब तक के लिए हमको संघर्ष करना पड़ेगा, इसलिए सहना पड़ेगा। भगवान कितना सह रहे हैं, आज के श्लोक में आया भगवान अनंत देव हमको सह रहे हैं, तो हमको भी अपने मन को सहना पड़ेगा। दूसरा एक तकलीफ होती है जब हम चलते हैं सही रास्ते पे, गुरु का पालन कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं, लेकिन अनर्थों की वजह से कई बार एक्सीडेंट हो जाता है, हम्म, काम क्रोध लोभ मोह कुछ ऊपर उठ जाता है और फिर कुछ गलत कर बैठते हैं। नो प्रॉब्लम, वापस ट्रैक पे आइए, चलते रहिए, वो छोड़िए मत। Next question,
Uh, the thing is, like Prabhuji, you told to we have to accept Sangharsh means, uh, whatever is there. Like when many times example is given that, uh, householder, because he's getting some pleasure, that's why he's working very hard for the family, from either wife or children or something. So because he's getting something, he's able to tolerate it and he's struggling hard to keep up the family like that. But how to, how we in, as a sadhakas, uh, accept the Sangharsh, Prabhuji, like, uh, in spiritual life, we are not currently in this, in this state, we are not getting anything also, but you are telling to accept also.
ठीक।
How, how is it possible, Prabhuji?
That is told that household life, there is some pleasure and for that so much, you know, sangharsh is there. But that you ask the householders, they'll tell you there is absolutely no pleasure. One devotee married. Sixth day he sent me message. I told him not to get married. Sixth day he sent me message. Prabhu ji, आप सही बोले थे, कुछ कर सकते हैं क्या? मैं बोला चौबीस साल तीन सौ उनसठ दिन अब झेलो, पच्चीस साल बाद तुम वानप्रस्थ लेना, करना पड़ेगा। है? तो संघर्ष भी बड़ा है, अब नमन है गृहस्थों को जो इतना संघर्ष कर पा रहे हैं, हम उतना संघर्ष नहीं कर रहे हैं। जिस दिन आप उतना संघर्ष कर लोगे उस दिन आपको भी प्रेम का झलक दिखेगा, कृष्ण प्रेम का। हम नहीं कर रहे हैं उतना, हम कर रहे हैं। अरे भक्ति विनोद ठाकुर कितना बार बोले आठ घंटा सेवा करो, हम कर रहे हैं आठ घंटा सेवा? नहीं कर रहे हैं। आठ घंटा साधना कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं। फिर तो गृहस्थों के लिए तो आठ घंटा सेवा नहीं है ना। कितना घंटा ऑफिस जाते हैं उन लोग?
आठ दस बारह घंटे भी।
दस घंटा बारह घंटा ट्रैवल मिला के इतना हम करते हैं क्या? I will give you one task, try करो एक हफ्ते के लिए। रोज सवेरे सवा नौ बजे भागवतम खत्म होता है, साढ़े नौ बजे प्रसाद लो, दस बजे बाहर जाओ हरिनाम करने के लिए, सिर्फ हरिनाम करो, और रात को दस बजे आओ। अगले दिन आपको कृष्ण प्रेम का झलक ना दिखे जप में तो आप मुझे आके कहना। करो ना संघर्ष तो करो। हमको बैठना है आराम से। जो गृहस्थ बोल देगा ना मेरे को कुछ नहीं करना, मेरे को दुकान नहीं जाना, बिजनेस नहीं करना, ऑफिस नहीं करना, फिर कैसे उसका घर चलेगा? तो हम उतना कर नहीं रहे ना। prabhupada के शिष्यों ने कितना कि आज भी कर रहे हैं। जय पताक महाराज अभी दो महीना पहले अमेरिका हो गए, दुबई गए, अमेरिका गए, कर रहे हैं हम उतना संघर्ष? हम करेंगे। थोड़ा सा पेट गड़बड़ा जाता है, तीन दिन के लिए बेड रेस्ट, उसके बाद प्रभु जी डॉक्टर ने कहा है कि आपका पेट तो ठीक हो गया लेकिन पंद्रह दिन लगेगा बॉडी को वही स्ट्रेंथ रीइंस्टेट होने में, so I need long holiday, no Mangal Aarti, no no chanting, no this no that. फिर सो के थोड़ा थोड़ा चैंटिंग करते हैं। हम कर रहे हैं क्या उतना संघर्ष? इसलिए नहीं मिल रहा है। ये मत बोलिए कि प्रेम नहीं है, हम नहीं कर रहे हैं। प्रभु लोग कुत्तों के लिए करते हैं, बिल्लियों के लिए करते हैं, उनको कुत्ते बिल्ली से प्रेम मिल जाता है, इसलिए कर रहे हैं। हाँ, मैंने एक भक्त, एक, एक हमारा भक्त नहीं पहचान का है, वो बोला था सुअर कितने अच्छे होते हैं। मैं बोला सुअर? बोला प्रभु जी आप इंडिया के सुअर मत देखे, स्विट्जरलैंड में गुलाबी गुलाबी छोटे छोटे सुअर होते हैं और लोग पालते हैं सुअर को। मैं बोला सुअर को पालने में अच्छा है कि पानी का बचत हो जाता है, फ्लश नहीं करना पड़ता, और तो कुछ फायदा देखने। तो इतना वो उनको, उनको कुछ तो रस मिल रहा है ना, क्योंकि वो मेहनत कर रहे हैं। वो कुत्ता पाला है लेकिन कुत्ते को इतना अटेंशन देता है, इतना वो प्रयास करता है। एक माता ने अमेरिका में अपने बिल्ली के नाम पे एक मिलियन डॉलर छोड़ दिए विल में, एक मिलियन डॉलर, सात करोड़ रुपए। सोचो आप छोड़ा किसी के लिए सात करोड़, फिर कैसे आपको कुछ रस, तो इतना करने के बाद उनको कुछ रस मिलता है। हम कृष्ण के लिए कर कितना रहे हैं ये हमें पूछना चाहिए।
Don't ask what state has done for you, ask what you have done for the state. बहुत फेमस कोट है चर्चिल का। तो हम उतना करेंगे ना तो आपको भी मिलेगा। मैं बोल रहा हूं जब लोग इतना संघर्ष कर रहे हैं, पता नहीं है हिरण्यकशिपु इतना संघर्ष करके, हाँ, सब कुछ अपने भाई हिरण्य सॉरी हिरण्याक्ष इतना संघर्ष करके लाता था, हिरण्यकशिपु के चरणों पे समर्पित करता था। कुछ तो उसको स्वाद मिलता होगा, कुछ तो रस मिलता होगा असुर का सेवा करने से। हम कृष्ण का, prabhupada का सेवा करेंगे, हमको नहीं मिलेगा? हो ही नहीं सकता। नहीं तो आप यहां नहीं बैठे होते। एक माला से सोलह माला तक पहुंचे, कंठी माला धारण किया, धोती कुर्ता पहना, तिलक मिला, कुछ मिला है। अब वो चीज नहीं मिल रही है, तो उसका कारण क्या है? कारण ये है कि छोटा जो बच्चा होता है ना, हाँ, आठ नौ महीने का, आ बा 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 बोलता है और उसके माता पिता रिकॉर्ड करते हैं, सुनते हैं, आस्वादन लेते हैं बार बार, और थोड़ा सा पा पा बोल देता है तो माता पिता इतने आनंद में होते हैं, उनका कोई आनंद का सीमा नहीं है। हाँ, अब धीरे धीरे समय बीतता गया, बीतता गया, बीतता गया। अब इस लड़के की शादी करनी है, तो लड़की वाले आते हैं। लड़की का बाप पूछता है लड़के से, बेटा तुम्हारा नाम क्या है? आ बा बा बा। तो लड़की का बाप तो खुश नहीं होता है। अब वो लड़का बोलता है, अरे जब मैं आबा बाबा बोलता हूं तो मेरा पिता तो खुश होता है। अरे तुम पच्चीस साल के हो गए हो, अभी भी तुमसे इसी, यही एक्सपेक्ट करें क्या? आप जब एक माला करते थे वो अलग था, अब आप सोलह माला करते हो, ज्यादा सरेंडर, तो सेवा भी तो उस हिसाब से बढ़ाना पड़ेगा, आपको सरेंडर भी तो उस हिसाब से बढ़ाना पड़ेगा, तब तो जाके उतना आनंद मिलेगा ना। तो कमी हमारे में है, हम सेवा नहीं कर रहे हैं। कृष्ण के में कोई कमी नहीं है प्रेम देने की। कृष्ण तो बैठे हैं और नित्यानंद प्रभु तो नाम का हट खोल के बैठे हैं। श्रद्धा है क्या हमारी? श्रद्धा ही तो कीमत है, श्रद्धा भी नहीं है। तो डेवलप उसको करो, अपने श्रद्धा को, सेवा भाव को डेवलप करो, करो, संघर्ष करो। बॉडी थक जाए, नींद आ जाए, नींद आने तक करते रहो, लेकिन हम नहीं करते हैं। हम्म? मैंने देखे हैं डिवोटीज रात को पूरा दिन सेवा करते, रात को पढ़ते पढ़ते पूरा सो जाते हैं, बुक गिर जाता है, बैठे बैठे सो जाते हैं, फिर दस पंद्रह मिनट आधे घंटे बाद नींद खुलती है, फिर पढ़ते हैं, फिर पूरा पूरा जब थक जाते हैं तब बुक रख के सो जाते हैं। हम इतना कर रहे हैं क्या? सोचो, आप जो प्लेजर की बात कर रहा है गृहस्थ आश्रम में, लेकिन जब बच्चा आता है आपको सोने नहीं देता, लेकिन अगर टेम्पल कमांडर आपको उठा देता है एक दिन जल्दी, ऑफिस में मैनेजर सोने नहीं देगा, घर में बच्चा सोने नहीं देगा। और दो तीन साल तक रोता रहेगा रात को, खेलो मेरे साथ। और जैसे ही वो तीन साल का होता है दूसरा आ जाता है। लेकिन यहाँ पे हमारे सर्विस अथॉरिटी बोलते हैं प्रभु प्रभु मेरा सोने का टाइम है, मेरे को एक घंटा नींद चाहिए, do not disturb, phone बंद करके सो जाता है। हम कर रहे हैं क्या उतना संघर्ष? इसलिए बोला नमन है उन गृहस्थों को। हम जिस दिन करेंगे उस दिन मिल जाएगा। हरे कृष्णा। श्रील prabhupada की जय, ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय।